राम राम किसान साथियों। साथियों, आज हम आपको एक बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन बताने जा रहे हैं जो कि सस्ता भी है और हमारी फसलों के लिए बहुत ही उत्तम कॉम्बिनेशन है। देखिए साथियों, खेती में जो फसलों की अवधि होती है उसमें जो सबसे महत्वपूर्ण जो समय होता है वो होता है जब हमारी फसलों में फूलों का आना शुरू हो जाता है। इस वक्त साथियों सबसे महत्वपूर्ण चीज़ ये होती है कि हमें अपनी फसलों को भरपूर और दमदार पोषक तत्व देना बेहद ज़रूरी होता है। अगर सही मात्रा में हम और सही समय पर हम पोषक तत्व नहीं देते हैं तो फूलों की संख्या में भारी गिरावट आती है और फूल भी झड़ने लगते हैं, गिरने लगते हैं, जिसका नतीजा ये होता है साथियों कि हमें उत्पादन कम मिलता है। तो आज ऐसे ही एक बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन हम आपके लिए लेकर आए हैं। तो साथियों video अंत तक जरूर देखिएगा। चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे ही महत्वपूर्ण video लेकर आते हैं, वो भी बिल्कुल निःशुल्क। और साथियों ये जो कॉम्बिनेशन हम आपको बताने जा रहे हैं ये आप किसी भी फसलों में आप इस्तेमाल कर सकते हैं। सब्जी वर्गीय में, कपास में, धान में, हर तरह की फसलों में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए साथियों क्या होता है, जब फूल लगते हैं तब फंगस का भी बहुत ज़्यादा अटैक होता है। तो इसमें कौन सी फंगिसाइड हमें मिलानी है और कौन सा tonic हमें इस्तेमाल करना है, इसका कॉम्बिनेशन जो करने का जो सही तरीका है, किस तरीके से घोल तैयार करना है, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। कई बार क्या होता है किसान भाई एक ही बड़ा सा टब लेते हैं, उसमें पानी डालते हैं और सब कुछ एक साथ मिला देते हैं, लेकिन ऐसा हमें नहीं करना है। हम किस तरीके से इसका घोल बनाएंगे वो मैं आपको आगे बताऊंगा। तो अभी हमें क्या लेना है, देखिए सबसे पहले हमको लेना है रोमल का, हमें फंगिसाइड लेना है। इसके कंटेंट की अगर बात करें साथियों तो metalaxyl 8% आता है और mancozeb जो आता है वो 64% आता है WP में। मतलब ये पाउडर के रूप में आपको उपलब्ध हो जाता है। जो कई तरीके के फंगस जो हमारी फसलों में लगते हैं उससे ये हमारी फसलों को सुरक्षित करता है। इसकी डोज की बात करें साथियों तो आप एक से डेढ़ ग्राम आप ले सकते हैं, एक लीटर के हिसाब से आपको लेना है। वहीं अगर आप एक एकड़ की बात करें तो आपको 200 ग्राम में करीब आपको 200 लीटर पानी में आपको इसका घोल तैयार कर लेना है। इसका घोल एक हमें अलग से बनाकर तैयार कर लेना है। इसके बाद हमें लेना है यूपीएल का gainexa। इसकी सबसे अच्छी खासियत ये है साथियों कि ये जो भी पोषक तत्वों की कमी होती है हमारे पौधों में, हमारे फसल में, उसकी ये पूर्ति बहुत ही अच्छे तरीके से करता है।
देखिए, इसमें एक ख़ास बात ये भी है साथियों कि जिस तरीके से मौसम में बदलाव होता है तो उसका दुष्परिणाम भी जो है फसलों में देखने को मिलता है। ऐसी जो विकृतियां जब आती हैं पौधों में तो उनसे लड़ने के लिए पौधों को सहनशील बना देता है। साथ ही ये साथियों फंगस और कीटों से भी फसलों को बचाने का कार्य करता है। इसे भी आप हर तरह की सब्जी वर्गीय फसलों में, अनार, अंगूर, धान सभी में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसकी डोज की अगर हम बात करें तो दो से तीन एम एल आप ले सकते हैं पर लीटर के हिसाब से। अब हमें लेना है चिलेटेड जिंक। देखिए, वैसे तो मार्केट में बहुत सी कंपनियां इसे सेल करती हैं, आप कोई भी कंपनी का, अच्छी कंपनी का आप ले सकते हैं। एक ग्राम से लेकर दो ग्राम या आप डेढ़ ग्राम भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं प्रति लीटर के हिसाब से। देखिए, ये सारे घोल हमें अलग-अलग बनाने हैं, उसके बाद हमें इन घोलों को एक साथ मिक्स कर देना है। अब साथियों, मन में ये भी सवाल आपके आ रहा होगा कि इसे हमें कितनी बार इस्तेमाल करना है। तो साथियों, ये जो कॉम्बिनेशन है बहुत ही ताकतवर और बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन है। एक बार में ही ये काफ़ी फ़ायदा हमारी फसलों को पहुंचा देता है। साथियों, आपके अपने चैनल salaamkisaan में और भी महत्वपूर्ण जानकारी से भरपूर वीडियो उपलब्ध है, आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं। और आप किस विषय में वीडियो चाहते हैं हमें ज़रूर बताइएगा, एक लाइक ज़रूर करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने साथियों को वीडियो शेयर करिएगा। साथियों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो वही आपसे निवेदन है साथियों कि हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन की घंटी को ज़रूर दबाइएगा साथियों। इससे ये होगा कि आपको हमारे वीडियो निःशुल्क मिलेंगे। बने रहिए साथियों हमारे साथ, क्योंकि हम आपके लिए और भी अच्छे अच्छे वीडियो लेकर आ रहे हैं और बेहद महत्वपूर्ण जानकारियाँ लेकर आने वाले हैं। आप सभी का धन्यवाद।